नमस्कार दोस्तों, मैं नीरज जांगिड़ स्वागत करता हूं आपका Quality Education के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। आज हम बात करेंगे जन आधार ई वॉलेट के बारे में। राजस्थान सरकार एक ई वॉलेट लॉन्च करने वाली है जिसका नाम है जन आधार। उसी के साथ ही किसी भी राज्य सरकार द्वारा लॉन्च किया जाने वाला ये पहला ई वॉलेट है। तो आप समझ सकते हो कि एग्जाम की दृष्टि से ये कितना इम्पोर्टेंट है। तो वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है। तो देखो स्टार्ट करें। देखो आपने गूगल पे, फ़ोन पे या पेटीएम जैसे ई वॉलेट का यूज़ किया होगा, जिसमें आप क्या कर सकते हो, पैसों का ट्रांजैक्शन कर सकते हो, क्यूआर कोड स्कैन किया और ट्रांजैक्शन कर दिया, बिजली का बिल भर दिया, पानी का बिल भर दिया, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसके इसके ज़रिए आप कर सकते हो। सेम वैसे ही राजस्थान सरकार ने भी एक ई वॉलेट जारी किया है जिसका नाम क्या है, जन आधार ई वॉलेट। जैसे ही आप जो प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड करोगे तब आपको एक ऐसा इंटरफेस नज़र आएगा आपके फ़ोन के स्क्रीन पे, ऐसे दिखेगा जिसमें आपको लिखा हुआ होगा जन आधार ई वॉलेट और the official digital wallet of Rajasthan state. मतलब ये राजस्थान सरकार का ऑफिशियल ई वॉलेट है, इसके द्वारा तैयार किया गया है। तो ये तैयार किया गया है आपके DOIT, department of information technology and communication द्वारा ये तैयार किया गया है। इसके बारे में हम आगे बिल्कुल डिटेल से डिस्कशन करने वाले हैं। अभी आप यहाँ देखो, इसमें आपको क्या करना है, SSO ID लगाओगे और इसमें ये लॉगिन हो जाएगा और इसमें बहुत सारी चीज़ें जैसे इलेक्ट्रिसिटी का बिल हो गया, पानी का बिल भरना हो गया, इंश्योरेंस, बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो, फास्टैग वगैरह, जितनी आप जैसे फ़ोनपे में हम जितनी चीज़ें यूज़ करते हैं वो सारी चीज़ें इसमें यूज़ कर सकते हो। पेटीएम में अपन जितनी चीज़ें यूज़ कर सकते हो वो सारी चीज़ इसमें यूज़ कर सकते हो। देखो आगे देखें हम, राजस्थान सरकार पहला सरकारी ई वॉलेट लाने वाली है और ये क्या है, राजस्थान सरकार द्वारा लाया गया एक पहला ई वॉलेट है। और इसमें देखो मैंने जैसे बता दिया कि पेटीएम, गूगल, गूगल पे, फ़ोनपे जैसी जितनी भी जो सुविधाएं हैं वो आपको इस पर उपलब्ध होगी। और सरकार 10 अगस्त से शुरू होने वाली इंदिरा गांधी स्मार्टफोन योजना, अब आपने इसके बारे में पढ़ा होगा, इंदिरा गांधी स्मार्टफोन योजना कब स्टार्ट होने वाली है, ये 10 अगस्त को। तो इसी के साथ ही क्या किया जाएगा, इस ई वॉलेट को लॉन्च किया जाएगा। कब, तो 10 अगस्त को। अब देखो इसमें इसका यूज़ कैसे होगा, तो देखो आपने इसके बारे में पढ़ा होगा इंदिरा गांधी स्मार्टफोन योजना के बारे में। इसमें क्या किया जाएगा कि छः जोन होंगे, मतलब ब्लॉक स्तर पर कैंप लगाए जाएंगे। उस कैंप में क्या होंगे, छः ब्लॉक होंगे, इसमें छः जोन ऐसे होंगे जिसमें आप जाकर इस चीज़ों के बारे में जानकारी ले सकते हो। जैसे देखो यहाँ हम समझो कि ब्लॉक स्तर पर क्या लगा, एक कैंप लगा और इस कैंप में क्या है, छः जोन है। ये छः जोन हो गए, हमने ऐसा मान लिया। इसमें क्या होगा, जैसे एक जोन ऐसा हो गया जिसमें आपको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी, एक जगह केवाईसी होगी, एक जगह क्या होगा कि मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें आपको एक डीबीटी होगी। तो सेम यहाँ क्या होगा कि मान लो एक जोन ऐसा हो गया इस पर क्या किया जाएगा, जैसे ही आप इंदिरा गांधी स्मार्टफोन योजना के लिए जाओगे तो एक ऐसा बूथ होगा जिसमें आपके फ़ोन में जो जन आधार ई वॉलेट है वो डाउनलोड किया जाएगा। और इस डाउनलोड के माध्यम से क्या होगा, डाउनलोड जैसे ही आप करोगे तब आपके अकाउंट में कितने पैसे आएंगे, छः हज़ार आठ सौ रुपये।
के बारे में आपने पढ़ा होगा इस योजना में कितने कितने रुपए का फ़ोन मिलने वाला है, इसमें आपको पता है फ़ोन मिलेंगे और कितने का, तो वो मिलेगा आपको छः हज़ार आठ सौ रुपये का। लेकिन ये जो छः हज़ार आठ सौ रुपये हैं वो आएंगे कहाँ पे, तो वो आएंगे आपके जन आधार ई वॉलेट में। और यहाँ सारी चीज़ें हैं वो इंपॉर्टेंट होना शुरू हो जाती है। इसमें देखो आपको पता होगा कि छः हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये तो किसके आएंगे, फ़ोन के, और बाकी कितने बचे, छः सौ पिचहत्तर रुपये ये आएंगे आपके सिम और जो नौ महीने का रिचार्ज है उसके लिए ये आएंगे। और ये सारे जो पैसे हैं कितने, छः हज़ार आठ सौ रुपये, ये आएंगे आपके जन आधार ई वॉलेट में। और सरकार क्या चाहती है, सरकार ये चाहती है कि ई वॉलेट, जितने आपने देखा होगा कि कोरोना बाद में ई वॉलेट लोग बहुत ज़्यादा यूज़ करने लग गए, और जो बाकी कंपनियां हैं वो क्या करती है, चार्ज लेती है। जैसे आपने स्कैन किया और पे किया तो एक एक्स्ट्रा चार्ज ले लेती है। तो इसके लिए राजस्थान सरकार ये खुद का एक ई वॉलेट लेकर आई है। फिर देखो आगे हम इसके बारे में देखें, ये पहला ई वॉलेट है जो जन आधार कार्ड से लिंक होगा, जो जन आधार कार्ड है उससे इसको लिंक किया जाएगा। फिर देखो आगे हम देखें तो आपके ये कैंप लगेगा उसमें केवाईसी होगी, केवाईसी मतलब नो योर कस्टमर, उसमें इसको यूज़ किया जाएगा। फिर देखो आगे क्या है कि सरकार के पास बड़ा जन आधार डेटाबेस है, मतलब सरकार के पास बहुत ज़्यादा डेटाबेस है, इससे क्या है सुरक्षित रहेगा। अभी आपको पता होगा कि लगभग दो करोड़ वन पॉइंट नाइन नाइन दो करोड़ के लगभग लोगों ने इसमें के पास क्या है, जन आधार कार्ड है। तो मतलब सरकार के पास बहुत ज़्यादा डेटा होगा तो इसमें क्या है कि असुविधा ही नहीं होगी, साथ ही ये सुरक्षित रहेगा। फिर देखो आगे बात करें, सबसे पहले इसमें मोबाइल में नेट के लिए मैंने आपको बता दिया कितने पैसे आएंगे, छः हज़ार आठ सौ रुपये इस वॉलेट में आने वाले हैं। फिर देखो आगे देखें, अब देखो इसमें भविष्य में सरकार कैसे यूज़ में लेगी इसको, तो देखो भविष्य में सभी तरह की डीबीटी, डीबीटी मतलब डायरेक्ट टू बैंक ट्रांसफ़र के लिए तो गैस सब्सिडी हो गई आपके छात्राओं को, जो स्कूटी साइकिल मतलब जितने भी जो पैसे हैं जो सरकार क्या चाहती है कि आम जनता में दिए जाए, वो किसके माध्यम से दिए जाएंगे, तो वो इस जन आधार ई वॉलेट के माध्यम से दिए जाएंगे। फिर देखो आगे देखें, आगे हम बात करते हैं सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग की। क्यों? क्योंकि ये जो आपकी जन आधार ई वॉलेट है वो किसके द्वारा तैयार किया गया है, तो वो तैयार किया गया है आपके डी ओ I T सूचना एवं प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग द्वारा। अब देखो इसकी स्थापना की बात करें, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सत्तासी में, लेकिन इसकी स्थापना जब हुई थी तब इसका नाम क्या था, कंप्यूटर विभाग। बाद में तीस सितंबर उन्नीस सौ संतानवे में इसका नाम क्या कर दिया गया, इसका नाम कर दिया गया सूचना प्रौद्योगिकी विभाग। ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछी जा सकती है, तो आपको याद करना है कि जब स्थापना की गई थी कब, उन्नीस सौ सत्तासी में, तब इसका नाम क्या था, तब इसका नाम था आपके कंप्यूटर विभाग, और बाद में इसका नाम चेंज कर दिया गया कब, नाइनटीन नाइंटी सेवन में, और तब नाम क्या कर दिया गया इसका, सूचना प्रौद्योगिकी विभाग। और अभी इसका नाम क्या है, तो अभी इसका नाम है सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग, संचार भी इसमें ऐड कर दिया गया। और ये कब की बात है, तो ये है आपके मई दो हज़ार दो की। तो ये तो हो गई स्थापना की बात। फिर देखो आगे देखें हम, आगे हम बात करते हैं कि ये कार्य क्या क्या करता है। तो देखो राज्य में कंप्यूटरीकरण के लिए नोडल एजेंसी है, मतलब कंप्यूटर से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं उसके लिए ये एक नोडल एजेंसी है। फिर देखो आगे देखें, सूचना प्रौद्योगिकी से संबंधित सभी नीतियों का निरूपण करती है, मतलब जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जितनी भी जो नीतियां हैं उसका निर्माण कौन करेगा, तो वो करेगा आपके DOIT। फिर देखो आगे हम देखें, सूचना प्रौद्योगिकी तथा इंटरनेट के लिए सुरक्षा नीतियों का निर्माण। अब देखो जो एंटीवायरस है, जो हैकिंग है, उसके लिए, उसको रोकने के लिए जो नीतियां भी कौन तैयार करेगा, तो वो भी तैयार करेगा आपके DOIT। फिर देखो आगे देखें हम, आगे देखो ई गवर्नेंस के साथ समन्वय। अब देखा होगा आपने कि राजस्थान सरकार या कोई भी जो स्टेट गवर्नमेंट है वो क्या कर रही है, ई गवर्नेंस पे ज़्यादा जोर दे रही है। तो ई गवर्नेंस का मतलब क्या हो गया, जितनी भी चीज़ें हैं वो इलेक्ट्रिक रूप में हो, मतलब इलेक्ट्रॉनिक रूप में हो, तो उसके लिए भी जो प्रयास है, जो सारी चीज़ें करता है वो कौन करता है, वो यही DOIT, department of information technology, और इसके साथ क्या ऐड कर दिया गया है, एंड कम्युनिकेशन, इसके द्वारा ये सारी चीज़ें की गई है, जिसमें आपके SSO हो गया, ई मित्र हो गया, ई मित्र प्लस प्लस, ये सारी चीज़ें कौन करता है, तो वो यही डिपार्टमेंट करता है। फिर देखो आगे देखें कि संपूर्ण राज्य में कॉमर्स व इंटरनेट को बढ़ावा देने का, मतलब प्रोत्साहन देने का कार्य भी किसके द्वारा किया जाता है, वो भी इसी के द्वारा किया जाता है। और सूचना प्रौद्योगिकी तथा दूरसंचार की अवसंरचना, मतलब दूरसंचार जो टेलीकम्युनिकेशन है उसको बढ़ाने का कार्य भी कौन करता है, ये DIT करता है। तो आप समझ सकते हो कितना इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट है। फिर देखो हम आगे देखें, आगे हम बात करें इस विभाग के अंतर्गत दो एजेंसियां काम करती हैं। वो दो एजेंसियां कौन कौन सी है, तो एक तो है आपके राजकॉम्प इन्फो सर्विस लिमिटेड और एक होगी आपकी राजस्थान नॉलेज कॉरपोरेशन लिमिटेड। इसमें आपने देखा होगा जो RSCIT है वो कौन करवाती है, तो वो यही जो एजेंसी है वो आपके RSCIT का एग्जाम कंडक्ट करवाती है और RSCIT से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं वो ये एजेंसी करवाती है। आई होप आज की ये जो वीडियो है वो आपके लिए यूजफुल रही होगी। यदि वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।